हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने शिक्षण विधियाँ एवं प्रविधियों के बारे में डिस्कस किया था। हमने इसमें डिस्कस किया था शिक्षण युक्तियों के बारे में, शिक्षण नीतियों के बारे में और शिक्षण विधियों के बारे में क्या अंतर होता है इसके बारे में भी हमने डिस्कस किया था। इसके अलावा हमने शिक्षण विधियों को वर्गीकृत भी किया था शिक्षक केंद्रित विधियों में और बाल केंद्रित विधियों में। इसके अलावा दोस्तों हम लोगों ने शिक्षक केंद्रित विधियों के बारे में भी डिस्कस किया था, लाइक व्याख्यान विधि, पाठ्यपुस्तक विधि, व्याख्यान प्रदर्शनी विधि आदि। ओके, आई होप कि वो वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है बाल केंद्रित विधियाँ, जिसमें कई अच्छी अच्छी विधियाँ हैं जिनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों मेरा आप लोगों से निवेदन है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, तभी आपको ये वीडियो लाभदायी सिद्ध होगी। ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप इसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं वीडियो का, तो हमेशा वीडियो को पूरा देखना चाहिए और ध्यान मग्न होके सुनना चाहिए, तभी जाके आपको इसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा। दोस्तों जैसा कि हमने पिछली वीडियो में अध्ययन किया था कि हम विभिन्न शिक्षण विधियों को वर्गीकृत कर सकते हैं शिक्षक केंद्रित विधि में और बाल केंद्रित विधि में। बाल केंद्रित विधि के बारे में हमने डिस्कस किया था कि इसमें बालक ही शिक्षण का केंद्र माना गया है। तो उसमें सबसे पहली जो विधि है वो है प्रयोजना विधि, यानी कि इसको बोला जाता है प्रोजेक्ट मेथड। देखिए, प्रयोजना विधि जॉन डीवी के व्यवहारवाद सिद्धांत पर आधारित है। तो जॉन डीवी के व्यवहारवाद पर यह आधारित है। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन भी बन सकता है एग्जाम में, तो आप इसको ध्यान में रखेंगे कि यह जॉन डीवी के व्यवहारवाद सिद्धांत पर आधारित है। ओके, लेकिन इसका प्रवर्तन या, या हम कह सकते हैं इसका विकास डब्ल्यू एच किलपैट्रिक, जो कि जॉन डीवी के शिष्य थे, उनके द्वारा किया गया था। ओके, इन्होंने 1981 में द प्रोजेक्ट मेथड नामक शोध प्रकाशित किया था और बाद में इसको जे ए स्टीवेंसन द्वारा पूर्ण किया गया। ओके, तो यहाँ पर तीन नाम बड़े इंपॉर्टेंट हैं, John Dewey, W H Kilpatrick and J A Stevenson. तो हम कह सकते हैं इन तीनों ने मिला के इस प्रयोजना विधि में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। ओके, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको यही ध्यान रखना है, ये एग्जाम के नज़रिए से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे बात आएगी कि भाई परियोजना विधि को विकसित किसने किया, तो वो थे डब्ल्यू एच किलपैट्रिक और यह जॉन डीवी के व्यवहारवाद सिद्धांत पर आधारित है। ओके, अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यह है कि प्रोजेक्ट का मतलब क्या है। ओके, सबसे पहले देख लीजिए यहाँ पर यह है मुख्य आधार ऐसी शिक्षा जो अर्थपूर्ण क्रिया पर आधारित हो। तो भाई प्रोजेक्ट एक ऐसा आधार है या ऐसी शिक्षा है हम जो अर्थपूर्ण क्रिया पर आधारित हो। दोस्तों, प्रोजेक्ट मेथड के अनुसार ज्ञान प्राप्ति के लिए स्वाभाविक वातावरण अधिक उपयुक्त होता है। ओके दोस्तों, इस विधि में पहले कोई समस्या ली जाती है जो प्राय जो प्रायः छात्रों द्वारा उठाई जाती है और उस समस्या का हल करने के लिए उन्हीं के द्वारा योजना बनाई जाती है और योजना को स्वाभाविक वातावरण में पूर्ण किया जाता है। ओके, तो यही आपका क्या है, प्रोजेक्ट है। तो पहले आप कोई समस्या लेंगे, ओके, फिर उसको समस्या को हल करने के लिए फिर एक प्लानिंग करेंगे और उस प्लानिंग को हम स्वाभाविक वातावरण में पूर्ण किया करेंगे। ओके, तो इस तरीके से आपकी प्रोजेक्ट मेथड काम करती है। ओके, तो देखिए दोस्तों, प्रोजेक्ट को कई शिक्षाविदों ने अपनी अपनी परिभाषा दी है या अपनी तरह से परिभाषित करने का प्रयास किया। तो इसमें सबसे जो महत्वपूर्ण परिभाषा है वो स्टीवेंसन की है, जो कि मैंने यहाँ पर लिखी भी है। तो इन्होंने लिखा है कि भाई प्रोजेक्ट एक समस्या मूलक कार्य है जिसे स्वाभाविक वातावरण में पूर्ण किया जाता है। तो ये बड़ी मोस्ट इम्पॉर्टेंट डेफिनेशन है और एग्जाम के दृष्टिकोण से भी यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप इसको ध्यान में रखेंगे, कभी आपके सामने डायरेक्ट स्टेटमेंट पूछा जा सकता है कि ये स्टेटमेंट किसने दिया, तो आपके सामने ऑप्शन होंगे तो आप आसानी से इसका आंसर दे पाएंगे। अब दोस्तों, डब्ल्यू एच किलपैट्रिक ने प्रोजेक्ट को चार पार्ट में डिवाइड किया है। ओके, इसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले होते हैं रचनात्मक या उत्पादक प्रोजेक्ट। ओके, तो वास्तविक संरचना करना इनका उद्देश्य होता है। जैसे कि अगर हम मॉडल बनाते हैं या पत्र का निर्माण करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, रचनात्मक या उत्पादक प्रोजेक्ट। इसके बाद आता है दोस्तों कलात्मक या उपभोक्ता प्रोजेक्ट। कलात्मक या उपभोक्ता प्रोजेक्ट का उद्देश्य प्राप्ति प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष अनुभव से की जाती है। ओके, तो इनको आनंद के प्रोजेक्ट भी कहा जा सकता है। जैसे कि सपोज करो हम कहानी सुन रहे हैं या संगीत सुन रहे हैं, तो ये आपके क्या होते हैं, कलात्मक या उपभोक्ता प्रोजेक्ट होते हैं। समझ में आ रहा है ना दोस्तों? तो इनका उद्देश्य की प्राप्ति प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष अनुभव से की जाती है। ओके, तो आप इसको समझ सकते हैं कि भाई आप संगीत सुन रहे हैं या कहानी सुन रहे हैं, तो ये आपका क्या है, कलात्मक या उपभोक्ता प्रोजेक्ट है। ओके, इसके बाद दोस्तों अगला आता है समस्यात्मक प्रोजेक्ट। समस्यात्मक प्रोजेक्ट में आपकी टोटल बौद्धिक प्रक्रिया होती है। ओके, तो बौद्धिक प्रक्रिया जिसमें आएगी वो क्या कहलाएगा, आपका समस्यात्मक प्रोजेक्ट कहलाएगा। और फिर इसके बाद नेक्स्ट ऑफ कोर्स अभ्यासात्मक प्रोजेक्ट। तो अभ्यासात्मक प्रोजेक्ट क्या होगा कि जिसमें आप किसी निश्चित कौशल को प्राप्त किया जाता है। किसके द्वारा? अभ्यास के द्वारा। तो अभ्यास के द्वारा किसी निश्चित कौशल को प्राप्त करने वाला जो प्रोजेक्ट होता है वो अभ्यासात्मक प्रोजेक्ट होता है। जैसे सपोज करो हम किसी मानचित्र को भरते हैं, ओके, या रेखा चित्र खींचते हैं, तो वहाँ पर आपको अभ्यास मिलता है, तो अभ्यासात्मक प्रोजेक्ट कहलाता है। ओके, तो बहुत सिंपल है, आप इसको ध्यान में रख सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, प्रोजेक्ट विधि के कुछ सोपान होते हैं जिनके बारे में भी डिस्कस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला जो सोपान है वो है परिस्थिति उत्पन्न करना। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया कि भाई सबसे पहले इसमें कोई समस्या ली जाती है, यानी परिस्थिति उत्पन्न की जाती है। इसके बाद आता है प्रोजेक्ट का चयन व उद्देश्य का ज्ञान। प्रोजेक्ट का चयन इंपॉर्टेंट है, उद्देश्य का ज्ञान होना भी जरूरी है। उसके बाद आप क्या करेंगे, प्रोजेक्ट की योजना का निर्माण करेंगे। ओके, जो भी आपकी प्लानिंग होगी आप उसका निर्माण करेंगे। फिर आप उसका क्रियान्वयन करेंगे प्रोजेक्ट का, भाई किस तरीके से उसको करना है, और फिर कार्य का मूल्यांकन, एंड then उसके बाद उसका आप विवरण या रिकॉर्ड को रखेंगे। तो ये आपके छह सोपान हैं जो कि डब्ल्यू एच किलपैट्रिक द्वारा दिए गए हैं और डब्ल्यू एच किलपैट्रिक ने ही प्रोजेक्ट को चार भागों में डिवाइड किया है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों प्रोजेक्ट विधि के गुण के बारे में। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है, यह विधि तत्परता के नियम पर आधारित है, अभ्यास के नियम पर आधारित है तथा प्रभाव के नियम पर आधारित है। ओके, तत्परता इसमें होती है, अभ्यास भी होता है और प्रभाव भी पड़ता है। ठीक, सबसे इंपॉर्टेंट ये अर्थपूर्ण है और स्वयं में संपूर्ण है। ठीक है, इसके बाद देखिए विद्यार्थियों की जो रुचि होती है वो प्रारंभ से अंत तक बनी रहती है, क्योंकि इसका लक्ष्य निश्चित व स्पष्ट होता है। ओके, क्योंकि इस विधि में स्वतंत्रता का वातावरण होता है, इसलिए विद्यार्थी हमेशा सक्रिय होता है और जो इसके द्वारा किए जाने वाला कार्य होता है वो जीवन उपयोगी होता है, इसलिए भी यह हम कह सकते हैं कि बड़ा महत्वपूर्ण विधि है। इसके बाद दोस्तों ये आती है मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर भी आधारित है। ओके, यह लोकतांत्रिक विधि है या प्रजातांत्रिक विधि है, क्योंकि विद्यार्थी इसमें स्वयं प्रोजेक्ट का चयन कर रहा है, योजना का निर्माण करता है और उसका क्रियान्वयन करता है, इसलिए ये लोकतांत्रिक विधि है या प्रजातांत्रिक विधि कहलाती है। ओके, अब सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें व्यक्तिगत भिन्नता के अनुसार शिक्षा, स्वयं कार्य करने की प्रवृत्ति, आत्मविश्वास, आत्मनिर्भरता व अभिव्यक्ति विकसित करने के पर्याप्त अवसर प्राप्त होते हैं। तो इसका मतलब ये है कि इसमें व्यक्तिगत भिन्नता का ख्याल रखा जाता है। तो व्यक्तिगत भिन्नता जो कि आपकी शिक्षक केंद्रित विधियों में नहीं होती थी, वहाँ पर हमेशा से इस नियम की अवहेलना होती थी, लेकिन यहाँ पर इसका ध्यान रखा जाता है। ओके, तो जो भी इससे हमें ज्ञान मिलता है वो स्थायी व स्पष्ट होता है, तो इसलिए यह विधि बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला, गृह कार्य देने से मुक्ति, क्योंकि आप प्रोजेक्ट स्वयं कर रहे हैं तो आपको गृह कार्य देने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ओके, तो गृह कार्य से मुक्ति। अब दोस्तों इसके कुछ दोष भी हैं जिनको डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। देखिए अब इसमें क्या लगेगा, जो कि शिक्षक केंद्रित विधियों में नहीं लगता था वो इसमें लगेगा। क्या लगेगा? धन लगेगा, समय लगेगा, श्रम लगेगा। ओके, तो धन, समय, श्रम इसमें अधिक लगता है। ओके, अब इस विधि पर आधारित पाठ्य पुस्तकों का अभाव है, यानी जो ये विधि है वो अभी इतनी हम कह सकते हैं विकसित नहीं है कि भाई उसमें कई सारी पाठ्य पुस्तक बनी हो, तो इस पर आधारित पाठ्य पुस्तकों का अभाव है। ओके, अब इसमें बहुत इंपॉर्टेंट, शिक्षक से अत्यधिक आशा की जाती है कि भाई उसे सभी विषयों एवं प्रायोजन का ज्ञान होगा। ठीक है, तो सभी विषयों का एक शिक्षक को ज्ञान होना हम कह सकते हैं कि बहुत मुश्किल है। जब जैसे कि होता है क्या कि भाई जैसे कोई कला का टीचर है या इतिहास और नागरिक शास्त्र का टीचर है, तो उसको विज्ञान के विषय में पर्याप्त ज्ञान नहीं होता है। ठीक, तो शिक्षक से यहाँ पर अत्यधिक आशा की जाती है, कुछ ज़्यादा ही अपेक्षाएं हो जाती है, तो इस वजह से भी ये इसके दोष में आ जाता है। ओके, इसके बाद देखिए वर्तमान शिक्षा प्रणाली, उपलब्ध साधन आदि परिस्थितियाँ इस विधि के व्यवहारिक प्रयोग के पक्ष में नहीं है, यानी व्यवहारिकता नहीं है। क्योंकि अभी आप देख सकते हैं कि भाई हमारी वर्तमान शिक्षा प्रणाली है और जो हमारे पास साधन हैं और जैसी परिस्थितियां हैं, उस विधि, उस परिप्रेक्ष्य में अभी यह व्यवहारिक विधि प्रतीत नहीं होती है। ओके, इसके बाद उच्च कक्षाओं के लिए प्रोजेक्ट की उपलब्धता नहीं है, तो इस कारण से समय पर पाठ्यक्रम को समाप्त करना मुश्किल होता है। इसीलिए यहाँ पर हम ज़्यादातर उच्च कक्षाओं में व्याख्यान विधि का उपयोग करते हैं ताकि समय से पाठ्यक्रम भी पूरा हो सके। इसीलिए यहाँ पर कहीं ना कहीं इन विधियों में कुछ दोष भी विद्यमान है। अगली बाल केंद्रित विधि है दोस्तों समस्या समाधान विधि। इसको सुकरात द्वारा प्रतिपादित किया गया था, बड़ा इंपॉर्टेंट है, कभी पूछा जा सकता है कि भाई समस्या समाधान विधि किसके द्वारा निर्मित की गई या किसके द्वारा इसका प्रवर्तन किया गया, तो वो है सुकरात। ठीक, सबसे ध्यान देने वाली बात है कि यह वैज्ञानिक विधि पर आधारित विधि है। ठीक, इस इस विधि में सर्वप्रथम विद्यार्थियों के समक्ष ऐसी परिस्थितियाँ पैदा की जाती हैं कि उनके सम्मुख क्या हो जाए, कोई समस्या उत्पन्न हो जाए और उसके पश्चात वह उस समस्या के समाधान हेतु विविध प्रयास करके शिक्षक के निर्देशन में उसका समाधान करते हैं। तो कहीं ना कहीं ये आपकी क्या है, प्रयोजना विधि की तरह ही है, जो कि प्रोजेक्ट विधि की तरह है, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर बस अंतर ये है कि प्रयोजना विधि में प्रायोगिक कार्यों को महत्व दिया जाता है। ओके, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि अब अगर समस्या समाधान और प्रोजेक्ट में अगर अंतर की बात कही जाएगी तो समस्या समाधान में जनरली हम क्या करते हैं कि मानसिक चिंतन और मानसिक निष्कर्षों पर ज़्यादा बल देते हैं। ओके, मानसिक चिंतन और मानसिक निष्कर्ष जो निकलते हैं उनमें ज़्यादा बल दिया जाता है, लेकिन प्रयोजना विधि में ज़्यादातर आपका प्रायोगिक कार्य को महत्व दिया जाता है। तो यहाँ पर हम मानसिक चिंतन कर रहे हैं, मानसिक निष्कर्ष निकाल रहे हैं, जबकि प्रयोजना विधि में हम ज़्यादातर प्रायोगिक कार्य करते हैं, तो वहाँ पर समस्या समाधान विधि प्रोजेक्ट मेथड से अलग हो जाती है। ओके, अब दोस्तों बात कर लेते हैं समस्या समाधान विधि के सोपान। सोपान बिल्कुल ये प्रोजेक्ट मेथड की तरह ही होंगे, बस थोड़ा सा इनमें डिफरेंस होगा। देखिए सबसे पहले समस्या का निर्माण व चयन, फिर समस्या का होगा प्रस्तुतिकरण, फिर समस्या से संबंधित आंकड़े यानी स्टैटिस्टिक्स को हम कलेक्ट करेंगे एंड then उसके बाद परिकल्पना का निर्माण जो कि हाइपोथेसिस का हम निर्माण करते हैं, फिर इसके बाद इस परिकल्पना यानी हाइपोथेसिस की हम जांच करेंगे और फिर जो प्राप्त आंकड़े हैं उनका हम विश्लेषण करेंगे यानी उनका एनालाइज करेंगे एंड then उसके बाद हमारा निष्कर्ष निकलता है। ओके, इसके बाद दोस्तों अब इनके गुण के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। देखिए गुण तो है ही इसमें, वैज्ञानिक विधि से कार्य करने में इसमें अभिवृत्ति का विकास होता है। ओके, सबसे इंपॉर्टेंट कि विद्यार्थियों की चिंतन शक्ति, तर्क क्षमता और विवेचनात्मक शक्ति का भी विकास होता है। व्यक्तिगत भिन्नता के अनुसार शिक्षण होता है। ओके, और क्रिया आधारित शिक्षण की प्रचुरता से प्राप्त ज्ञान स्थायी होता है, यानी आपको जो भी नॉलेज मिलेगी वो परमानेंट होगी। ओके, अब दोष भी हैं इसमें, बिल्कुल जैसे प्रोजेक्ट मेथड में थे कि भाई प्रत्येक विषय का शिक्षण इसके द्वारा संभव नहीं है। ओके, प्रत्येक विषय को इस विधि के द्वारा पढ़ाया नहीं जा सकता। ओके, केवल उच्च कक्षाओं में उपयोगी है क्योंकि इसमें ज़्यादातर आपको समस्या का समाधान है वो मानसिक चिंतन व मानसिक निष्कर्षों के आधार पर देना है। आपको ज़्यादातर चिंतन करना है, सोचना है और फिर जाके आपको निष्कर्ष निकालना है। तो यहाँ पर थोड़ा ये जो विधि है वो उच्च कक्षा के लिए ज़्यादा उपयोगी सिद्ध होती है। ऑफ कोर्स समय और श्रम तो इसमें अधिक लगेगा ही लगेगा क्योंकि बाल केंद्रित विधि है, ओके। इसके अलावा देखिए जो हमारे आंकड़े हैं, जो हम जिन आंकड़ों के संग्रह की बात करते हैं, ठीक है ना, यानी स्टैट्स की हम बात करते हैं, विद्यालयों में उनके पर्याप्त संदर्भ उपलब्ध नहीं हैं, ओके। आप ये कह सकते हैं कि अभी हमारे विद्यालयों में जिन आंकड़ों के हम संग्रह की बात करते हैं तो उनके पर्याप्त संदर्भ उपलब्ध नहीं हैं, तो वहाँ पर यह विधि थोड़ा सा लैक कर जाती है, ओके। इसके बाद समस्या समाधान विधि से पढ़ाते समय शिक्षक को ध्यान रखना चाहिए कि समस्या विद्यार्थियों की रुचि व मानसिक स्तर के अनुकूल होनी चाहिए, ओके। तो अगर समस्या विद्यार्थियों की रुचि व मानसिक स्तर के अनुकूल नहीं है तब वहाँ पर भी यह विधि काफ़ी कठिन हो जाती है, ओके। तो ये दोस्तों हैं समस्या समाधान विधि के दोष। अब बढ़ते हैं अगली विधि की ओर। अगली विधि है दोस्तों ह्यूरिस्टिक विधि, जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट विधि है। इसके प्रवर्तक थे दोस्तों एच ई आर्मस्ट्रॉन्ग, जो कि रसायन के प्रोफेसर थे, यानी केमिस्ट्री के प्रोफेसर थे, और ये City of Guilds of London Institute के केंद्रीय तकनीकी कॉलेज में पोस्टेड थे, ओके। तो यहाँ पर बड़ी इंपॉर्टेंट ये विधि है। ह्यूरिस्टिक शब्द एक ग्रीक शब्द है, ह्यूरिस्को से बना है ये, ओके, जिसका अर्थ होता है मैं खोजता हूँ, यानी I discover, okay. तो इस विधि का मुख्य उद्देश्य ही विद्यार्थी को खोजी के रूप में रखना है, ओके। तो जो हर्बर्ट स्पेंसर हैं उन्होंने भी स्पष्ट किया है कि इस विधि में विद्यार्थी को कम से कम बताया जाए और जितना संभव हो सके उसे खोजने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। इसको भी हमने कथन विधि में डिस्कस किया था। तो मैं दोबारा से उस स्टेटमेंट को इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये स्टेटमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इसमें प्रोफेसर एच ई आर्मस्ट्रॉन्ग ने क्या बोला, इन्होंने यह बोला कि यह शिक्षण की वह विधि है जिसके द्वारा हम विद्यार्थी को एक खोजी के रूप में रख सकते हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट विधि है, ओके। तो स्पष्ट है कि यह विधि क्या करती है, विद्यार्थियों को सक्रिय रखते हुए उनमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण को विकसित करती है, ठीक है ना, और स्वयं ज्ञान प्राप्ति पर बल देती है। तो दोस्तों यहाँ पर विद्यार्थी सक्रिय रहेगा, वैज्ञानिक दृष्टिकोण को अपने विकसित करेगा और स्वयं ज्ञान को प्राप्त करने की कोशिश करेगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस विधि के गुण की। तो देखिए वैज्ञानिक प्रकृति के निकट है ये, ओके। उसके अलावा विद्यार्थियों को ये जिज्ञासु बनाती है और उनमें खोज की अभिवृत्ति को विकसित करती है, ओके, यानी उनको खोजी बनाती है, ठीक। मनोवैज्ञानिक विधि है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करने में सहायक है, ओके।
इसके बाद दोस्तों गृह कार्य से मुक्ति, ऑफ कोर्स इसमें होमवर्क से आपको मुक्ति मिलती है। धैर्य, सावधानी, स्वच्छता व अवलोकन जैसे कौशलों के विकास में भी ये सहायक रहती है। तो इससे बच्चे में पेशेंस आता है, वो सावधान रहते हैं, यानी सावधानी बरतते हैं, स्वच्छता व अवलोकन जैसे कौशलों का विकास होता है। ठीक, ऑफ कोर्स क्रियाशीलता के सिद्धांत पर आधारित है क्योंकि इसमें बच्चे करके सीखते हैं और शिक्षक विद्यार्थी संबंध में भी प्रगाढ़ता आती है। ओके, यानी उनके संबंध अच्छे बनते हैं, मजबूत बनते हैं। ठीक, इसके अलावा दोस्तों इसमें कुछ दोष भी हैं। दोष तो वही है कि अधिक समय लेती है, तो अधिक समय में लेने में संपूर्ण पाठ्यक्रम इस विधि के द्वारा पूर्ण होने में कठिनाई आती है। ओके, यानी पूर्ण नहीं हो पाता। और फिर से क्योंकि यह विधि उच्च कक्षा के विद्यार्थियों के लिए ज़्यादा उपयोगी है, इसलिए निम्न कक्षा के विद्यार्थियों के लिए अनुपयोगी हो जाती है क्योंकि उनकी बुद्धि उतनी परिपक्व नहीं होती है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ये विधि थोड़ा लैक कर जाती है। ओके, अब पढ़ते हैं अगली विधि के बारे में। अब आती है दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण विधि जिसका नाम है आगमन निगमन विधि। देखिए आगमन और निगमन, सबसे पहले आता है आगमन विधि। आगमन को हम इंडक्शन मेथड भी बोलते हैं। अरस्तु इसके प्रतिपादक थे। तो यहाँ पर आगमन विधि बड़ी इंपॉर्टेंट विधि है, इसको आप ध्यान में रखेंगे दोस्तों। आगमन विधि का मतलब यही है कि विविध उदाहरणों का अवलोकन करते हुए स्वयं निष्कर्ष निकालकर सामान्य नियमों का निर्माण करना। बड़ा इंपॉर्टेंट है कि भाई आपको पहले इसमें उदाहरण दिए जाएँगे कई सारे, फिर आप उन उदाहरणों को देख के इसमें आप फॉर्मूला का निर्माण करेंगे। जैसे मैथ्स है, मैथ्स में सपोज करो हमने कई सारे उदाहरण दिए, फिर उन उदाहरणों से हमने एक फॉर्मूले का निर्माण कर दिया या नियम का निर्माण कर दिया। या फिर हम एक तरीके से फिजिक्स में भी देख सकते हैं कि हम जानते हैं कि अगर किसी वस्तु को फेंका जाता है तो वो नीचे की ओर गिरती है, तो इससे हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि भाई पृथ्वी में क्या होता है, आकर्षण शक्ति होती है या गुरुत्वाकर्षण बल होता है। ठीक, इससे यह सभी वस्तुओं को अपनी ओर को खींचती है। तो पहले हमने उदाहरण दिया और उसके बाद हमने एक सामान्य सा नियम निकाल दिया कि पृथ्वी सभी वस्तुओं को अपनी ओर को खींचती है। तो एक्चुअली ये क्या है, विशिष्ट से सामान्य की ओर को चलती है, ठीक है ना। तो विशिष्ट से सामान्य की ओर इसका एक प्रमुख गुण है, इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। तो आगमन विधि, आगमन विधि में आप विविध उदाहरणों को देखते हैं और फिर उसके बाद सामान्य नियमों का निर्माण करते हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट आगमन विधि, ओके।
अब आगमन विधि के दोस्तों गुण के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि भाई ये वैज्ञानिक दृष्टिकोण व अवलोकन क्षमता का विकास करती है। ओके, प्राप्त ज्ञान व्यवहारिक होता है और वह स्थायी होता है क्योंकि बालक स्वयं करके सीखता है। ठीक, सामान्यतः देखिए गणित, विज्ञान और व्याकरण के शिक्षक के लिए बहुत उपयोगी होती है। ठीक, यह तार्किक और मनोवैज्ञानिक विधि है। ओके, और निम्न कक्षा के विद्यार्थियों के लिए तो बहुत ही उपयोगी सिद्ध होती है। ओके दोस्तों, मैं भी जब गणित पढ़ाता हूँ तो भी मैं भी मेथड ऑफ इंडक्शन का ज़्यादा उपयोग करने पे जोर देता हूँ, क्योंकि मेथड ऑफ इंडक्शन एक बहुत अच्छी विधि है। इससे विद्यार्थियों को ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की ललक पैदा होती है, वो ज़्यादा से ज़्यादा उदाहरणों से सीखते हैं और खुद अपने नियम बनाते हैं। तो बड़ा अच्छी मेथड है मेथड ऑफ इंडक्शन यानी आगमन विधि। अब इसमें कहीं ना कहीं कोई दोष भी है। दोष क्या है? देखिए, उच्च कक्षा के विद्यार्थियों के लिए उपयोगी नहीं। देखिए, उच्च कक्षा में हाई स्टैंडर्ड पे कहीं ना कहीं ये विधि उपयोगी नहीं रह जाती, क्योंकि इतने सारे नियम होते हैं तो वहाँ पर इतने उदाहरण देना और नियमों को बनाना वहाँ पर उपयोगी सिद्ध नहीं रह जाता। और एट द सेम टाइम इतना वास्ट सिलेबस होता है कि आप इस मेथड से पढ़ाएंगे तो आप पूरे आ, समय में कोर्स पूरा नहीं कर पाएंगे, यानी आप टाइम के अंदर कोर्स को पूरा नहीं कर सकते। तो इसलिए उच्च कक्षा के लिए कहीं ना कहीं उपयोगी नहीं रह जाती है। ठीक है ना, तो छोटे बच्चों के लिए लेकिन काफ़ी उपयोगी है। इसके अलावा देखिए, अनुभवी व प्रशिक्षित शिक्षक ही इस विधि से शिक्षण करा सकते हैं, उनकी आवश्यकता रहती है। अगर अनुभवी शिक्षक नहीं होगा, प्रशिक्षित शिक्षक नहीं होगा, तो वहाँ पर ये विधि काम नहीं कर पाएगी। ठीक, इसके बाद अगला दोष, यह बहुत धीमी गति की विधि है। ओके, अतः विद्यार्थियों में धैर्य होने पर ही निष्कर्ष प्राप्त किया जा सकता है। कई बार क्या होता है कि जल्दबाजी में निष्कर्ष गलत भी निकल जाते हैं। ठीक, तो भैया इसमें धैर्य तो चाहिए ही चाहिए। ठीक, इसके बाद प्राप्त निष्कर्षों को निगमन से जांचा जाना भी आवश्यक है। अब इसके बाद कहीं ना कहीं जो निगमन है वो कॉम्प्लीमेंट्री यानी इसका पूरक है। अब जो आपने नियम निकाला उसको भी आप निगम निगमन विधि से जांच की जानी जरूरी है। ऐसा नहीं कि आपने कोई नियम निकाल दिया तो उस नियम को अगर आप जांच करने बैठेंगे तो भाई कहीं ना कहीं उसको निगमन विधि से ही उसकी जांच होगी जो आपने आगमन से निकाला है। ओके, इसके बाद जो अगली विधि है दोस्तों वो है निगमन विधि, जो कि प्लेटो द्वारा प्रतिपादित की गई थी। बड़ी इंपॉर्टेंट विधि है। अब ये आगमन विधि के बिल्कुल विपरीत होती है, तो इसका मतलब है कि पहले आपको नियम बताया जाएगा और उस नियम की सत्यता की जांच के लिए उदाहरणों द्वारा पुष्टि की जाएगी। तो पहले इसमें नियम बताएंगे और फिर आप उनकी जांच उदाहरणों के द्वारा कर सकते हैं। ओके, तो भाई वो विधि थी विशिष्ट से सामान्य की ओर, ये जाएगी सामान्य से विशिष्ट की ओर। ओके, तो ये सामान्य से विशिष्ट शिक्षण सूत्र पर आधारित है। ओके, अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके गुणों की। तो देखिए, सबसे पहले यह स्मरण शक्ति बढ़ाती है क्योंकि विद्यार्थी नियमों को याद रखते हैं, उनको याद रखना ही पड़ता है, तो इससे डेफिनेटली उनकी स्मरण शक्ति बढ़ेगी। ठीक, इस विधि द्वारा नियमों की सत्यता की जांच बहुत आसानी से की जा सकती है। ओके, उच्च कक्षा के विद्यार्थियों के लिए बहुत उपयोगी है। समय की बचत होती है क्योंकि पाठ्यक्रम शीघ्रता से पूर्ण हो सकता है। ओके, और यह आगमन विधि की पूरक है, यानी उसको ये कंप्लीट करती है कहीं ना कहीं। ओके, तो इसको बोलते हैं निगमन विधि, यानी मेथड ऑफ डिडक्शन। तो देखिए दोस्तों, अब इसमें कहीं ना कहीं कोई दोष भी हैं। तो यह सबसे पहले मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों के विपरीत अप्राकृतिक विधि है। ओके, क्योंकि विद्यार्थियों को पूर्व में निर्धारित नियमों का सत्यापन मात्र करना है। ओके, तो ये बिल्कुल क्या है, अननेचुरल है। ओके, क्योंकि इसमें पहले से ही जो नियम है उनका सत्यापन करना होता है। इसके बाद रटने की प्रवृत्ति को विकसित करती है, क्योंकि इसमें आपके विद्यार्थियों को कई तरह के नियम याद करने होते हैं, तो यह वैज्ञानिक विधि और वैज्ञानिक दृष्टिकोण को विकसित नहीं कर पाती है। ओके, इसके बाद ऑफ कोर्स जो प्राप्त ज्ञान रहता है वो स्पष्ट होता है और स्थायी होता है, अस्थायी, समझ में आ रहा ना। तो विद्यार्थी तो भैया इसमें क्या है कि भाई मशीन की तरह काम करते हैं, तो उनको भाई मतलब नहीं होता है कि भाई नियम आया कहाँ से, किधर से आया, ठीक, बस नियम को याद करते हुए चले जाओ। तो ऑफ कोर्स ये चीज़ तो है कि वो जो ज्ञान उनको मिलेगा वो क्या होगा, अस्थायी होगा। अब इसके बाद विद्यार्थी को देखिए निष्कर्ष पूर्व में ही ज्ञात होता है, तो इसलिए यह विधि क्या है, रुचिकर भी नहीं है, तो इसलिए रुचि भी नहीं रह पाती। ओके, और उसमें जैसे तर्क है, चिंतन व खोज आदि शक्तियों का भी विकास नहीं हो पाता। ओके, तो ये हैं इसके दोस्तों मुख्य दोष। अब दोस्तों इसके बाद बारी आती है अगेन एक और विधि जिसका नाम है संश्लेषणात्मक एंड विश्लेषणात्मक विधि। तो अब सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं संश्लेषणात्मक विधि के बारे में। तो संश्लेषणात्मक विधि में अगर हम पाठ्य वस्तु को इस ढंग से उपस्थित करते हैं कि पहले हम अंगों का ज्ञान देते हैं और फिर पूर्ण वस्तु का ज्ञान देते हैं, तो यह पहली वाली यानी संश्लेषणात्मक विधि कहलाती है। ओके, तो पहले आपने अंगों का ज्ञान दिया यानी छोटे-छोटे पार्ट्स का ज्ञान दिया और फिर उसके बाद आपने पूरे वस्तु का ज्ञान दिया, ठीक। जबकि विश्लेषणात्मक विधि में बिल्कुल इसका उल्टा होगा। तो उल्टे में आपका क्या होगा कि पहले आप पूर्ण वस्तु का ज्ञान देंगे और फिर उसके बाद उसके अंगों का ज्ञान देंगे। तो जैसे फॉर उदाहरण के लिए मैं आपको बता देता हूँ, जैसे हिंदी में हम हिंदी पढ़ाते हैं ना, तो हिंदी में सबसे पहले हम क्या करते हैं, पहले वर्णमाला सिखाते हैं और फिर वर्णमाला सिखाने के बाद शब्दों का ज्ञान कराया जाता है और फिर वाक्यों का ज्ञान। तो ये किसका उदाहरण है? ये उदाहरण है संश्लेषणात्मक विधि का। तो पहले आपने वर्णमाला सिखाई, फिर शब्दों का ज्ञान कराया और फिर आपने पूरी वस्तु का यानी पूरे वाक्य का ज्ञान कराया। लेकिन अगर हम इसका उल्टा करेंगे कि भाई पहले हम वाक्य सिखाएँ, फिर शब्द और फिर लास्ट में वर्ण, तो वो क्या बन जाएगा, विश्लेषणात्मक विधि बन जाएगी। तो I hope दोस्तों कि ये विधि आपको अच्छे से समझ में आई होगी। ओके, इसके बाद दोस्तों अगली आती है वस्तु विधि। देखिए वस्तु विधि भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट विधि है। देखिए शिक्षण का दोस्तों एक बहुत प्रसिद्ध सूत्र है जिसको कहते हैं मूर्त से अमूर्त की ओर। तो भाई होता क्या है कि भाई बाह्य संसार का हमें ज्ञान अपनी ज्ञानेंद्रियों के द्वारा ही होता है, ठीक है ना, जिसमें हमारे कौन है प्रमुख नेत्र। क्योंकि जैसे भाई दोस्तों अगर हम ज्ञानेंद्रियों से अगर हम ज्ञान लेंगे तभी तो हमें पता लगता है ना कि बाह्य संसार में क्या-क्या चीज़ें हैं। जैसे कि हम नेत्र से, आंखों से हम जब देखते हैं तो तभी हमें चीज़ों के बारे में पता लग पाता है। चीज़ों को हम जब छूते हैं, हमें त्वचा से स्पर्श करके उसके आ, वो ठंडी है गर्म है उसके बारे में पता लगता है, ठीक है ना। तो इसी तरीके से भाई अगर किसी वस्तु पर हमारी दृष्टि पड़ती है तो हमें उसका सामान्य परिचय मिल जाता है, ठीक है ना। तो मूर्त से अमूर्त, अमूर्त का मतलब क्या होगा, इमेजिनरी। अब हम क्या करेंगे, इमेजिन करेंगे कि भाई ऐसा होता है, ठीक। तो यहाँ पर जो वस्तु विधि है, वस्तु विधि में बच्चों को पढ़ाने के लिए वस्तुओं का प्रदर्शन करके उनके विषय में ज्ञान प्रदान किया जाता है, ओके। यहाँ तक कि कई बार तो ऐसा होता है कि अमूर्त को भी मूर्त बना दिया जाता है। जैसे सपोज करो हमें बच्चों को सिखाना है कि भाई दो प्लस तीन बराबर पाँच होता है, तो हम क्या करेंगे, दो प्लस तीन बराबर पाँच ये क्या है, इमेजिनरी है, यानी अमूर्त ज्ञान है, लेकिन इसको भी हम मूर्त बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे, हम क्या करेंगे, बच्चों के सामने दो गोलियां और तीन गोलियां रखेंगे, पहले दो गोलियों को तीन गोलियों के संग मिला देंगे तो क्या बन जाएगी, पांच गोलियां बन जाएंगी। तो इससे बच्चों को स्पष्ट हो जाएगा कि भाई दो प्लस तीन बराबर कितना होता है, पाँच होता है। तो इस तरीके से हम गणित में भी मूर्त से अमूर्त की ओर चलते हैं और इसको क्या बोला जाता है, वस्तु विधि बोला जाता है। तो वस्तु में हमने बच्चों को क्या दिखाई, वस्तु दिखाई, जिससे कि एक मूर्त वस्तु को देख के उनको अमूर्त ज्ञान की प्राप्ति हो पाती है, ओके, और वो आसानी से अपने विषय को समझ पाते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली आती है दृष्टांत विधि। देखिए यह वस्तु विधि का ही दूसरा रूप है, ठीक है ना। वस्तु विधि में आप क्या करते हैं कि वस्तुओं के द्वारा ज्ञान प्रदान करते हैं, लेकिन दृष्टांत विधि में उसी प्रकार आप दृष्टांतों के द्वारा, ओके, ज्ञान को प्रदान करते हैं। यानी दृष्टांत क्या होगा, ये दृश्य भी हो सकता है और श्रव्य भी। कहने का मतलब है कि यह ऑडियो वीडियो दोनों हो सकता है, ठीक है ना। तो जैसे सपोज करो अगर हम दृश्य दृष्टांत की बात करें तो आप कोई चित्र दिखा सकते हो, मानचित्र दिखा सकते हो या चित्रपट दिखा सकते हो, उनके सहारे में आप किसी भी वस्तु का स्पष्टीकरण किया जा सकता है, ठीक है ना। लेकिन कभी आप सपोज करो अगर हम उसको ऑडियो की बात करें तो आप क्या करेंगे, जैसे उपमा दे सकते हैं, उदाहरण दे सकते हैं, कोई कहानी सुना सकते हैं या चुटकुले द्वारा भी आप क्या कर सकते हैं, विषय का स्पष्टीकरण कर सकते हैं। तो समझ में आया दोस्तों कि दृष्टांत विधि क्या है। दृष्टांत विधि जस्ट वस्तु विधि का ही दूसरा रूप है। इसके बाद दोस्तों बड़ी इंपॉर्टेंट विधि आती है जिसका नाम है प्रश्नोत्तर विधि, जिसको हम सुकराती विधि भी बोलते हैं। दोस्तों इसका सुकरात ने प्रवर्तन किया था तो इसलिए इसको प्रश्नोत्तर विधि भी कहा जाता है। हालांकि प्रश्नोत्तर दोस्तों एक युक्ति होती है जिसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया था, लेकिन सुकरात ने इसका इतने अच्छे तरीके से उपयोग किया कि यह विधि के रूप में विख्यात हो गई। ओके, तो दोस्तों इसमें प्रश्नकर्ता से ही प्रश्न किए जाते हैं, ओके, और उसके उत्तरों के आधार पर उसी से प्रश्न करते करते अपेक्षित उत्तर निकलवा लिया जाता है। तो समझ रहे हैं ना आप, इस विधि में क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न किए जाएंगे और उसके उत्तरों के आधार पर, ठीक है ना, उसके उत्तरों के आधार पर उससे अपेक्षित उत्तर निकलवा लिया जाएगा, ठीक है ना। तो प्रश्नोत्तर विधि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए इसके बहुत सारे महत्व है। इससे में सबसे पहले हम जब ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन क्लास में करते हैं तो हमें बच्चों के पूर्व ज्ञान का पता लग पाता है, ओके, और इसी कारण से हम उसको आगे जो हमारा जो हम उसको ज्ञान देते हैं उससे हम उसका संबंध जोड़ पाते हैं। हमें पता लग पाता है कि बच्चे ने कितना ज्ञान अर्जित किया है तो उसको किस तरह की शिक्षा दी जाए, ओके। इसके अलावा बच्चों में जो समस्या है उसको भी जानने के लिए और उनके निवारण के लिए भी हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न पूछते हैं। देखिए दोस्तों, प्रश्न हमेशा सिंपल होने चाहिए, उनकी भाषा स्पष्ट होनी चाहिए ताकि बच्चे प्रश्न को भली भांति समझ सके, और हमेशा प्रश्न व्यवहारिक भाषा में होने चाहिए जिसको बच्चे अपने व्यवहार में लाते हैं, उनका कोई ना कोई उद्देश्य जरूर होना चाहिए, ठीक है ना। और जब भी आप प्रश्न पूछें तो प्रश्न हमेशा तर्क संगत होने चाहिए, यानी उनका जो क्रम है वो तार्किक होना चाहिए कि आप लगे कि हाँ जो क्वेश्चन है वो एक सीरीज में पूछे जा रहे हैं, जिससे बच्चों का हम पूर्वा ज्ञान का पता लगा सकें, उनकी समस्याओं का पता लगा सकें और उनका निवारण कर सकें। बढ़ते हैं नेक्स्ट विधि की ओर।
इसके बाद बारी आती है दोस्तों शोध विधि की। शोध विधि भी बड़ी इंपॉर्टेंट विधि है, ये जर्मनी के प्रोफेसर एच ई आर्मस्ट्रॉन्ग द्वारा विकसित की गई थी। तो इसमें भी दोस्तों छात्रों को उपयुक्त वातावरण में रखकर स्वयं किसी तथ्य को ढूँढने के लिए प्रेरित किया जाता है, ठीक। लेकिन इसका यह अर्थ नहीं कि अध्यापक कुछ नहीं करता, अध्यापक भी छात्र के पथ प्रदर्शक का कार्य करता है, ओके, और उसको गलत रास्ते से हटाकर सीधे रास्ते पे लाता रहता है, ठीक। तो इसमें अगर हम शिक्षक के लक्ष्य की बात करें तो वह तो जो ज्ञान छात्र अपने निरीक्षण अथवा प्रयोग द्वारा प्राप्त कर सकता है वो उसको बताए ना जाए, यही उसका लक्ष्य रहता है। समझ में आ रहा है ना कि इसमें वह छात्रों को स्वयं निरीक्षण और प्रयोग द्वारा ज्ञान अर्जित करने के लिए मोटिवेट करता रहता है। वो ये कोशिश करता है कि भाई इसको मैं ना बताऊं, ये खुद ही सीख ले। जैसा कि आप, अगर आप में से कई लोगों ने पीएचडी की होगी तो आप इसके बारे में जानते होंगे, ओके। तो पहले तो भाई इस विधि का प्रयोग विज्ञान में किया जाता था, विज्ञान शिक्षा में किया जाता था, लेकिन धीरे-धीरे अब ये कई सारे सब्जेक्ट लाइक मैथ्स है, भूगोल है, अन्य विषयों में भी इसका प्रयोग होने लग गया है, ठीक है ना। तो इसको क्या बोलते हैं, शोध विधि बोला जाता है। इसके बाद दोस्तों अगली जो विधि है उसका नाम है डाल्टन विधि। देखिए डाल्टन विधि अमेरिका के डाल्टन नामक स्थान पे 1912 से 1915 के बीच में हेलन पार्कहर्स्ट, बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है, हेलन पार्कहर्स्ट द्वारा इस विधि को विकसित किया गया था, ओके। तो यहाँ पर यह विधि कक्षा शिक्षण के दोषों को दूर करने के लिए आविष्कृत की गई थी, ओके। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि डाल्टन विधि में जो कक्षा भवन है उसका स्थान क्या ले लेती है, प्रयोगशाला ले लेती है, यानी जो सारा काम है वो प्रयोगशाला में होता है। तो इसमें होता है क्या है कि भाई प्रत्येक विषय के लिए एक प्रयोगशाला होती है और उस विषय के अध्ययन के लिए जैसे पुस्तकें हैं, चित्र, मानचित्र या जितने भी सामग्री है वो उस प्रयोगशाला में रहती है, ठीक। तो जो विषय का विशेषज्ञ है, जो अध्यापक है, वो प्रयोगशाला में बैठकर ही छात्रों की सहायता करता है, ठीक, और उनके कार्यों की जांच करता है और उसमें संशोधन करता है, ठीक। तो जैसे सपोज करो वर्ष भर का जो काम है उसको हम 9 या 10 असाइनमेंट में बांट देते हैं, ठीक, और सबको सारे जो छात्र हैं उनको कार्य लिखित में दे देते हैं। तो प्रत्येक जो छात्र है अपनी रुचि के अनुसार विभिन्न अपने जो कार्य है उसको जो अपनी रुचि के अनुसार विभिन्न प्रयोगशालाओं में जाकर पूरा कर लेता है, ठीक है ना। तो जो कार्य होता है वो भी छोटे-छोटे इंटरवल्स में बटा रहता है और जितनी इंटरवल्स का काम ये पूरा कर लेते हैं तो ये उनके ग्रे हम कह सकते हैं ग्राफ कार्ड पे या रेखा पत्र पे लिख लिखा जाता है, ठीक है ना। तो जैसे इसमें क्या होता है कि वह काम मंथली डिवाइड होता है, तो अगर एक मंथ का काम पूरा हो गया तो उसके बाद दूसरे मंथ का काम दे दिया जाता है, ठीक। इस प्रकार दोस्तों हम ये कह सकते हैं कि इस योजना में छात्रों को अपनी रुचि और सुविधा के अनुसार कार्य करने की छूट रहती है। ओके, तो दोस्तों इस योजना के अनेक रूपांतर हुए, जैसे कि बटेनिया विधि है, विनेटका विधि है, ड्रेकाली विधि है, वो भी डाल्टन विधि का ही कहीं ना कहीं रूप है। हालांकि ड्रेकाली पुरानी विधि है, लेकिन इसने भी जो डाल्टन के सिद्धांत हैं उनको अपनाया है ना, ठीक। तो बड़े इंपॉर्टेंट विधि है डाल्टन विधि, आप इसको ध्यान में रखेंगे। हेलन पार्कहर्स्ट द्वारा यह विकसित की गई थी। ओके, इसके बाद बारी आती है दोस्तों वर्धा योजना, यानी कि बेसिक शिक्षा विधि या बुनियादी शिक्षा विधि भी इसको कहा जाता है। दोस्तों यह महात्मा गांधी द्वारा विकसित की गई थी और यह अपने ढंग की एक अलग से शिक्षा विधि है, ठीक है ना। तो गांधी जी ने उस समय पे देश की तत्कालीन स्थिति को ध्यान में रखते हुए शिक्षा में हाथ के काम को प्रधानता दी थी। ओके, तो उनका विश्वास ये था कि जब तक छात्र हाथ से काम नहीं करता तब तक उसे श्रम का महत्व नहीं ज्ञात होगा, ठीक। सैद्धांतिक ज्ञान हमेशा मनुष्य को अहंकारी व निष्क्रिय बना देता है, यह उनका मानना था। ओके, और बच्चों को आरंभ से ही किसी न किसी हस्तकौशल द्वारा शिक्षा देनी चाहिए, यह उनका मत था, ठीक है ना। तो जैसे उस समय पे हमारे देश में कृषि और कताई बुनाई और बुनियादी धंधे थे, जिसमें देश के हमारे तीन चौथाई, लगभग तीन चौथाई जनता उसमें लगी हुई थी, ठीक है ना। ये महात्मा गांधी जी ने इन्हीं दोनों का मूल हस्तकौशल मानकर शिक्षा में प्रमुख स्थान दिया। ओके, तो इसकी कुछ विशेषताएं यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले है कि भाई इसमें मातृभाषा के माध्यम से शिक्षा दी जाए, हस्तकौशल केंद्रित शिक्षा थी, सात से चौदह वर्ष तक निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा थी, और इसमें बोला गया था कि शिक्षा स्वावलंबी हो, अर्थात कम से कम अध्यापकों का जो वेतन है वह छात्रों के किए गए कार्यों की बिक्री से आ जाए। कहने का मतलब जो भी हस्तकौशल से वो बनाएंगे तो उनकी जब बिक्री होगी मार्केट में तो उनसे जो पैसा आएगा उससे शिक्षकों का वेतन निकलेगा, ठीक है ना। तो वैसे देखा जाए तो ये अंतिम सिद्धांत का बड़ा विरोध हुआ था और बाद में इसको बेसिक शिक्षा से हटा दिया गया, क्योंकि एक तरीके से माना गया कि भाई बच्चे हैं वो सामान बना रहे हैं, बेच रहे हैं, और फिर उसी से ही उनकी जो उनको पढ़ाने वाले जो शिक्षक हैं उनका वेतन निकल रहा है, ठीक है ना। क्योंकि अंग्रेजी शिक्षा ने देश के अधिकांश शिक्षित वर्ग को इस तरीके से चेंज कर दिया है कि वो हाथ से काम करने को अब हीनता मानते हैं, ठीक। तो इस प्रकार से कि जो संपन्न और उच्च वर्ग के लोग थे उन्होंने बुनियादी शिक्षा के प्रति उदासीनता ही दिखाई, जिससे यह शिक्षा केवल निर्धन लोगों के लिए ही रह गई थी। ओके, तो धीरे धीरे यह योजना थी वर्धा योजना, ये धीरे धीरे असफल हो गई। ओके।
इसके बाद दोस्तों अब आपके सामने एक लिस्ट आ रही होगी जिस पर हमने जितनी भी महत्वपूर्ण विधियां हैं, शिक्षण विधियां और उनके प्रतिपादक, उनकी जानकारी दी गई है। तो थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। देखिए, मॉन्टेसरी विधि मारिया मॉन्टेसरी द्वारा बनाई गई थी, इंपॉर्टेंट है। किंडरगार्टन विधि फ्रोबेल द्वारा प्रतिपादित की गई थी। खेल विधि हेनरी कोल्डवेल कुक द्वारा, डाल्टन विधि जिसके बारे में हमने डिस्कस किया, पर्यटन विधि पेस्टोलॉजी द्वारा, खोज विधि ह्यूरिस्टिक विधि जिसके बारे में हमने डिस्कस किया था आर्मस्ट्रॉन्ग, प्रश्नोत्तर विधि सुकरात द्वारा प्रतिपादित की गई, प्रोजेक्ट विधि अभी हमने पढ़ा विलियम हेनरी किलपैट्रिक, वैज्ञानिक विधि गुडवार स्केट्स, समस्या समाधान विधि सुकरात, सूक्ष्म शिक्षण विधि रॉबर्ट और मूल्यांकन विधि जे एम राइस, समस्या समाधान विधि सुकरात, इकाई उपागम एच सी मॉरिसन, विनेटिका विधि कॉल्टन बासबर्न, ड्रेकाली ड्रेकाली के द्वारा, बेल पद्धति लुई ब्रेल के द्वारा, प्रक्रिया कमेनियस, बेसिक शिक्षा पद्धति महात्मा गांधी, समाजमिति पद्धति एल मोरेनो, आगमन विधि अरस्तु, निगमन विधि प्लेटो, हर्बर्ट विधि हर्बर्ट स्पेंसर के द्वारा, प्रश्नावली विधि वुडवर्थ की, संवाद विधि प्लेटो, रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि बी एफ स्किनर या बाह्य अनुदेशन विधि बोला जाता है इसको, शाकीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि या आंतरिक अनुदेशन विधि नॉर्मन ए क्राउडर, अवरोही अभिक्रमित अनुदेशन थॉमस एफ गिलबर्ट के द्वारा। ठीक है ना। तो दोस्तों ये 28 विधियां यहाँ पर लिखी हैं, आप इनको एक एक करके याद करें क्योंकि ये परीक्षा की दृष्टि से बड़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो निष्कर्षता दोस्तों अगर हम देखें तो शिक्षण विधियां तो अनेक हैं, सबका प्रवर्तन किसी ना किसी विशेष परिस्थिति में शिक्षा शास्त्री के द्वारा हुआ है। ओके, तो लेकिन वास्तव में प्रत्येक अध्यापक की अपनी टीचिंग टेक्निक होती है, अपनी शिक्षा विधि होती है, जिससे वह छात्रों को उनकी रुचि व योग्यता के अनुसार ज्ञान प्रदान करता है। ओके, तो जो विधि जिसके लिए अधिक उपयोगी हो वही उसके लिए सर्वश्रेष्ठ विधि है। ओके, तो दोस्तों ये थी शिक्षण विधियां प्रविधियां। दोस्तों ये टॉपिक आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसको प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़रूर अपना वैल्यूएबल कमेंट दें, क्योंकि आपका कमेंट हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है या हमें आगे और भी अच्छा कार्य करने के लिए प्रेरित करता है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care and good bye.